हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बहुत बढ़िया होंगे I hope. तो बच्चों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक ऐसे एग्जाम के बारे में इंफॉर्मेशन जो बिल्कुल उसके रजिस्ट्रेशन लास्ट स्टेज पे आ चुके हैं। और बच्चों ये एग्जाम कंडक्ट कराता है एक बहुत ही फेमस मैथ्स का इंस्टीट्यूट, नाम दिख रहे हो, ये रहा cmi. Because बच्चों cmi का नाम बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, जिन लो, जिन भी लोगों ने नहीं सुना है उनके लिए मैं बता देता हूं, Chennai Mathematical Institute जैसे आईएसआई होता है ना, वैसा ये Chennai Mathematical Institute है। बच्चों मैथ्स का इतना प्रीसियस इंस्टीट्यूट है कि यहां जाने के लिए लोग सच में तरसते हैं। यहां से जितने भी लोग पास आउट होते हैं ना, सब एक लीजेंड है और बहुत अच्छे लेवल पर काम कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है भर के स्टूडेंट्स लेते हैं, बहुत कुछ ही स्टूडेंट्स लेते हैं। तो एक cmi एक एग्जाम कराता है s.t.e.m.s, इसके थ्रू बच्चों cmi कुछ स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करता है। और आप ये मान के शॉक्ड होंगे कि बच्चों cmi आगे एक इवेंट कराता है जिसके लिए बच्चों इस s.t.e.m.s exam से कुछ बच्चे वो सेलेक्ट करता है और उन बच्चों को फुली पेड स्पॉन्सर्ड बच्चों बाय cmi एक ट्रिप ऑर्गेनाइज कराई जाती है एट cmi। आपको cmi जाने का भी मौका मिलेगा, वहां पे थ्री डेज का पूरा एक इवेंट चलता है जिसमें आपको पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। और बच्चों वो फुली स्पॉन्सर्ड होगा किससे, cmi के द्वारा। तो एक बहुत ही अच्छा मौका है मैथ्स लवर्स के लिए इस एग्जाम को देने का। देखो मैं ये नहीं बोल रहा कि भैया इसका मतलब लास्ट बेनिफिट क्या होगा। सबसे पहले आप एक बात बताओ, इस एग्जाम को देने से आपका बेनिफिट क्या होगा? आपको पता लगेगा कि यार अगर मैं जो मैथ्स पढ़ रहा हूं उसका कहां तक लेवल है। IOQM देते हो आप तो बच्चों IOQM से सिमिलर, मतलब एट्थ नाइन्थ टेंथ के लिए तो वही लेवल है, वैसे ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, बहुत सारी बातें करेंगे बच्चों, पूरा इंफॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वेबसाइट पर ही चल लेते हैं। वेबसाइट पे बच्चों मैं आपको लेके चलता हूं s.t.e.m.s की। सबसे पहले ये बच्चों एक इवेंट होता है tessellate 2024, इसके अंदर एक एग्जाम कंडक्ट होता है that is s.t.e.m.s। और बच्चों एक बहुत शानदार एग्जाम है जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूं, जिसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। और बच्चों इसके बारे में सबसे पहले मैं जानूं तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा tessellate क्या है। tessellate क्या एक कल्चरल इवेंट होता है, cmi का कंपटीशन होते हैं, इसके अंदर क्रिएटिविटी आपकी जानी जाती है। Tessellate is a Chennai Mathematical Institute annual student run fest, मतलब जैसे हर कॉलेज का एक फेस्ट होता है, ऐसे tessellate एक cmi का फेस्ट है जिसके अंदर आपको जाने का मौका मिलेगा। किस एग्जाम से बच्चों? देखो अगर मैथ्स का कॉलेज है, मैथ्स का एग्जाम हो रहा है तो बच्चों मैथ्स का एग्जाम तो आपका लिया जाएगा ना भाई, आपको तभी बुलाया जाएगा जब आप मैथ्स लवर हो। तो बच्चों इसके अंदर एक एग्जाम होता है s.t.e.m.s, और इसके लिए देखो आपके सारे कंपटीशन हैं, ठीक है। इसके अंदर बच्चों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि s.t.e.m.s क्या है, s.t.e.m.s के पूरे यहां पर डिटेल्स जान लेते हैं। डिटेल्स क्या है, कंडक्ट होगा सिक्सटींथ और सेवनटीन्थ दिसंबर को। अब ये जो आ गई डेट सिक्सटींथ और सेवनटीन दिसंबर को कंडक्ट होगा। Test can be taken online from any location, आप कहीं से एग्जाम दे दो। और बच्चों ये ऐसा एग्जाम है जो ओपन बुक एग्जाम होता है, कुछ ही एग्जाम होते हैं जो ओपन बुक होते हैं। मतलब आप एक बात समझ गए कि भैया सारे के सारे क्वेश्चन नए होने वाले हैं, मतलब ऐसा क्वेश्चन आपने देखा नहीं होगा। ओपन बुक एग्जाम का मतलब क्या होता है कि भैया आप कहीं से भी किसी से भी सॉल्व करा लो, कोई भी बुक देख लो, पर उस क्वेश्चन को सॉल्व करके लेके आओ। और ये बच्चों ऑनलाइन होगा, इसके लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। एग्जाम बिल्कुल ऑनलाइन होगा, कहीं से भी आप एनी लोकेशन से दे सकते हो इंडिया की। Top thirty performers will be invited to CMI to attend a sponsored residential camp with guest lectures while leading expert. मैं एक्सपर्ट के बारे में भी आपको बताऊंगा। और बच्चों सबसे पहले हमने जान ली डिटेल्स। रजिस्ट्रेशन के लिए फोर्टीन्थ दिसंबर लास्ट डेट है बच्चों। रजिस्ट्रेशन फीस है टू सेवेंटी फाइव पर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं उनके बारे में मैं आगे बात करूंगा। रिसोर्सेज क्या है, the question paper from the previous edition of s.t.e.m.s and sample papers can be found to the resource page. मतलब उन्होंने आपको पुराने एग्जाम जो इनके हुए हैं उनके बच्चों आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स जो हैं वो वेबसाइट पर आपके लिए उपलब्ध करा दिए हैं। और सेकंड चीज, additionally slides from the lectures of previous edition, मतलब जो पिछला s.t.e.m.s हुआ था उसके जो लेक्चर्स हैं वो भी आपको वहां पर दिखाए गए हैं। ठीक है, ये बात जान ली। इसके बाद बच्चों जो पास्ट स्पीकर, जो लास्ट ईयर के स्पीकर्स रहे थे उनके बारे में जान लेते हैं। देखो बच्चों एस सी वर्मा है, आईआईटी कानपुर से बच्चों फिजिक्स के लीजेंड, जिनको तो आप जानते ही हो, ठीक है। इसके अलावा देखो गेस्ट लेक्चर्स की बात करें तो सारे ही अपने मतलब धुरंधर फैकल्टीज हैं जो आपके लेक्चर्स लेंगे वहां पर। और अलग देखो आप खुद सोचो कि अगर आप इस एग्जाम में सेलेक्ट हो जाते हो तो किन किन से मिलने का मौका मिल रहा है, मतलब जिनके लिए आप सपने में सोचते हो कि यार इनसे भी हम कभी मिले, तो वो सपना पूरा होने वाला है। आप मैथ्स के लवर्स हो तो मैथ्स एग्जाम जरूर दो ये वाला, ठीक है। उसके बाद देखो ये पूरे क्या है आपके पास्ट स्पीकर्स हैं। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है आपको, रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, first name, last name, email, current edition, मतलब एजुकेशन, एजुकेशन आपको यहाँ पर फिल करनी है। और सबसे बड़ी बात, अगर आपका कोई भाई है जो मैथ्स का लवर है, कॉलेज में है, तो वो भी इस फॉर्म को भर सकता है। अंडर ग्रेजुएट है, फाइनल ईयर में है, वो सब इस फॉर्म को भर सकते हैं। सब्जेक्ट बच्चों आपको क्या करना है, मैथ्स सेलेक्ट करनी है तो मैथ्स सेलेक्ट करो, फिजिक्स सेलेक्ट करनी है तो फिजिक्स सेलेक्ट करो, कंप्यूटर साइंस सेलेक्ट करनी है तो कंप्यूटर साइंस सेलेक्ट करो। मतलब इसमें आपके पास कोई पाबंदी नहीं, आप तीनों भी सेलेक्ट कर सकते हो, कोई दो भी कर सकते हो और एक भी कर सकते हो। पर सब्जेक्ट फीस लगेगी और आप यहां पर इसको s.t.e.m.s की वेबसाइट पे सबमिट कर सकते हो। बात समझ गए ये वाली, ठीक है। रिसोर्सेज में अगर मैं जाऊं तो देखो कैटेगरी ए, कैटेगरी ए का देख लेते हैं। रिसोर्सेज देखो ये रहे कैटेगरी ए।
कैटेगरी ए में एट्थ नाइन टेंथ आते हैं। और बच्चों इसके अंदर आप यहाँ पर पेपर देख सकते हो, मार्किंग स्कीम देख सकते हो। ये पेपर बच्चों आगे आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसका लिंक मैं बच्चों कमेंट सेक्शन में डलवा दूंगा आपके लिए, ठीक है। ये लिंक यहाँ पर मिल जाएगा आपको। कैटेगरी ए टू में देख सकते हो, कैटेगरी बी में देख सकते हो, फिजिक्स में कैटेगरी ए बी सी देख सकते हो, कंप्यूटर साइंस देख सकते हो, ठीक है। कैटेगरी ए कौन कौन सी है ये बच्चों बात कर लेते हैं। देखो ये रहा पेपर, एओपीएस की कम्युनिटी पे डला हुआ है। एओपीएस से आप समझ गए होंगे, ठीक है भैया, किसके बारे में बात की जा रही है। 2020 के पेपर देख सकते हो, 2021 के देख सकते हो, 2023 के देख सकते हो। समझ में आ गया बच्चों आपको ये वाली चीज कि आपको कहां कहां से देखने हैं, ठीक है। रिसोर्सेज के बारे में बात हो गई, ठीक है, स्पीकर्स के बारे में बात हो गई। और बच्चों इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं तो कॉम्पिटिशन्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। कॉम्पिटिशन्स कौन-कौन से होंगे, तो ये सब कॉम्पिटिशन्स में बच्चों आप वहां पर हिस्सा ले सकते हो। इसके लिए बच्चों रजिस्ट्रेशन यहाँ पर चालू हो जाएंगे, रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएंगे यहाँ पर क्यू, क्यूबिंग के, ठीक है, चेस के रजिस्ट्रेशन चालू हो गए हैं। और ये ऑनलाइन भी होता है और यहाँ पर आपके cmi में भी होता है, ठीक है। बात समझ गए आप। तो बच्चों आप ये बहुत ही अच्छा एग्जाम है। इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो आपको ये सब देने का मौका मिल रहा है, यही बहुत अच्छी बात है। आप पेपर में एटलीस्ट बैठो तो, अगर आपको मैथ्स पसंद है तो बच्चों मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, जरूर से जरूर फॉर्म फिल करें और पेपर देके तो देखें यार एक बार, मतलब हम डरे क्यों, ठीक है। अगर हमें मैथ्स आती है कोई बात नहीं, ज्यादा से ज्यादा हमें कुछ सीखने को ही मिलेगा। और अगर हमें मैथ्स अच्छी हमारी बैठ गई, हमसे क्वेश्चन एक आध भी सॉल्व हो गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है बच्चों, समझ गए। I hope आज, आज के वीडियो में आप पूरी चीजें यहाँ पर समझ गए होंगे, ठीक है। लास्ट रजिस्ट्रेशन बता दिया मैंने आपको, लास्ट डेट बता दी, ठीक है, ये चीजें आपको समझ आ गई होंगी। और बताओ बच्चों कमेंट सेक्शन में हमें कैसा चल रहा है आपका, क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस हो रही हैं। सबसे पहली चीज, अगर जिन भी लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, अगर आप मैथ्स के इंटरेस्टेड हो, फिजिक्स में आपको मजा आता है, कंप्यूटर साइंस से भी अगर आप हो तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अगर आप सेलेक्ट होते हो तो cmi के द्वारा आपको बुलाया जाएगा, फुली पेड स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम होगा। और बच्चों एक ऐसा ही प्रोग्राम मैं आपको अगले वीडियो में एक बार और बताने वाला हूं। जल्दी से बच्चों कमेंट सेक्शन में बताओ क्या आप जानना चाहते हो, बताओ हमें नेक्स्ट वीडियो किस कम्युनिटी पे लेके आए, किस सेशंस पे लेके आए, ठीक है बच्चों, समझ गए। I hope आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। मिलेंगे अगले सेशन में। Thank you so much.